62 की उम्र में ऐसी दिखने लगी हैं अक्षे कुमार की सास शादी शुदा सनी दियोल से रहा है अफेयर अपने जमाने की जानी मानी अभिनेत्री डिम्पल का पाड़िया लंबे समय तक फिल्मों से दूरी बना ली है कभी डिम्पल अपने ग्लैमरस लोक और बोल्ड फिगर की वज़े से काफी फेमस थी अपने रिलेशनशिप स्टेट्स के साथ साथ वो अपने खूबसूरत बालों और स्टाइल के लिए जानी जाती हैं पासट पार होने के बावजूद उनके स्टाइल और ग्रेश में कोई कमी नहीं आई है इस बात का सबूत उनकी लेटेस्ट तस्वीरे हैं हाल ही में डिम्पल को स्टाइलिश अंदाज में एरपोर्ट पर स्पॉट किया गया इस दोरान वह ब्लैक टीशर्ट के साथ ब्लूडे इनिम जीन्स में बेहग स्टाइलिश और कूल नदर आ रही है इसके साथ ग्रेश रग और स्नीकर्स उनके लोग को कम पलीट कर रहे हैं एरपोर्ट पर उनकी स्टाइलिश एंट्री देखने लायक है डिमपल की ये तस्वीरे सोशल मीडिया पर खूब वायल हो रही है जिन्हें फैंस काफी पसंद कर रहे हैं तस्वीरों में वेह हमेशा की तरह प्रेश और फिट दिखाई दे रही है आपको बता दे कि पहली ही फिल्म बॉबी से डिमपल रिशी कपूर को डेट करने लगी थी लेकिन उस समय के सुपर स्टार अभिनेता राजेश खना की डिमपल बहुत बड़ी फैन थी और राजेश खना को भी डिमपल पंसद आ गई थी इसलिए 16 साल की उमर में ही उन्होंने राजेश खना के साथ शादी कर ली थी शादी करने के बाद डिमपल ने फिल्मों से दूरी बना ली थी लेकिन 9 साल बाद ये दोनों एक दूसरे से अलग हो गए अलग होने के बाद डिम्पल ने फिल्म जगत में फिर से वापसी की और उनका दिल शदी शुदा सनी देवल पर आया लेकिन दोनों का रिलेशनशिप 11 साल तक चलने के बाद में दोनों अलग हो गए लेकिन साल 2017 में इनकी कुछ तस्वीरें वाइरल हुई थी जिसके बाद दोनों के चर्चे होने लगे वाइरल तस्वीरों में दोनों एक दूसरे का हाथ थाम बोट में बैठे हुए नज़र आये थे दोनों की ये तस्वीर सोशल मिडिया पर खूब वाइरल हुई थी बतादे की अभी नेत्री डिबल जल्द ही फिल्म भ्रहमास्तर में नज़र आएंगी फिल्म की शूडिंग उन्होंने कत्म कर ली है फिल्म में उनके अलावा अमिता बच्चन, रनबीर कपूर, आलिया भट मुख्य किरदार निभाते हुए नज़र आएंगे इसके अलावा खबरे हैं कि वेख सल्मान खान की अपकमिंग फिल्म दबंग टीन में नज़र आ सकती है फिल्म में वेख सल्मान की माका रोल निभा सकती है